और खबरोमा के बात करते हैं जहाँ पर उत्राखंड के उत्तरकाशी में सिलक्यारा टनल में फस 41 मज़ूरों को सकुष्यल बाहर निकाल लिया गया है सता दिन के रेस्क्यू उप्रेशन के बाद NDRF और SDRF की टीमों ने मज़ूरों को बाहर निकाला प्रधानमंदी नरिंद्रमोदी ने टनल से बाहर आये 41 मज़ूरों से फोन पर बात की प्रधानमंदी नरिंद्रमोदी ने टेस्क्यू उप्रेशन को सफल बनाने वाले जवानों की सरहना करते हुए कहा कि उनकी बहादूरी और संकल्प शक्ती से हमारे जो मज़ूर भायों को नया जीवन मिला है इस मिशन में शामिल हर किसी ने मानवता और टीम वर्क की एक अधबुत मिसाल कायम की है प्रधानमंती नरेंदर मोधी ने आगे ये भी कहा कि आप लोगों के बाहर आने पर मैं कितना खुश हूँ ये शब्दों में वया नहीं कर सकता अपने इतने दिने इतनी बड़ी हिम्मत दिखाई है और एक दूसरे का होसला बढ़ाया है प्रधानमंती नरेंदर मोधी ने आगे ये भी कहा है कि टनल के अंदर पाइप से चीजे भीजी गई रोशनी ओक्सिजन से लेकर खाने पीने की चीजे पीम ने बात करते हुए एक मज़ूर से कहा कि टनल के अंदर वो सभी एक दूसरे के साथ हिम्मत के साथ रहे उन्होंने बताया कि टनल के अंदर धाई किलो मीटर का एक एरिया है और सभी मज़ूर सुभा टनल के अंदर ही वोक करते थे उन्होंने वहाँ पर योगा भी किया